मानसून ने उत्तर प्रदेश में इस बार देरी से दस्तक दी। इसका नतीजा ये हुआ कि किसान फसलों की बुआई के लिए मेघों का इंतजार करते रहे, लेकिन मानसून अपने तय समय के बाद काफी देरी से पहुँचा और इसका खामियाजा किसानों को भुगतना पड़ा। बुंदेलखंड जो कि सूखाग्रस्त इलाकों में शुमार है, लेकिन देरी से हुई झमाझम बारिश ने यहाँ के किसानों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। किस्तों में हो रही बारिश ने यहाँ के पिछले पाँच सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया और झमाझम बारिश होने की वजह से सातों जिले सूखे की श्रेणी से बेदखल हो गए। दरअसल मानसून में हुई देरी से खेतों में फसलों की बुआई नहीं हो सकी, जिसको लेकर बुंदेलखंड के सातों जिलों को लगातार सूखाग्रस्त घोषित करने की मांग की जा रही थी। वहीं सरकार ने यूपी के हालातों को देखते हुए प्रदेश भर के बासठ जिलों में सूखे को लेकर सर्वे करने के आदेश दिए थे और 16 सितंबर को रिपोर्ट सौंपी जा चुकी है, जिसमें बुंदेलखंड के महोबा, हमीरपुर, झांसी, जालौन, बांदा, ललितपुर, चित्रकूट बाहर हो गए हैं। हालाँकि इस सरकारी रिपोर्ट को पहले ही 15 सितंबर को एनबीटी ऑनलाइन ने अपनी रिपोर्ट में जाहिर किया था कि बुंदेलखंड में सूखाग्रस्त को लेकर संशय की स्थिति बरकरार है और किसानों की उम्मीदों पर ग्रहण लग सकता है। दरअसल बुंदेलखंड में देरी से हुई बारिश ने यहां के किसानों की उम्मीदों पर पानी फेरा और फसलों की बुआई न होने से सूखाग्रस्त घोषित करने की मांग उठाई जाने लगी, लेकिन बुंदेलखंड का सूखा सरकारी मानकों में खरा नहीं उतरा। कृषि विभाग और राजस्व विभाग की ओर से किए गए सर्वे में यहाँ के जिलों में बमुश्किल 10 से 15 फीसदी फसलों का नुकसान बताया गया और 16 सितंबर को प्रदेश के मुख्यमंत्री को इसकी रिपोर्ट सौंप दी गई। आपको बता दें कि 2021 की तरह इस बार भी हालात वैसे ही हैं। किसानों पर दैवीय आपदाओं का कहर बरकरार है। निश्चित तौर पर यहाँ के किसान तीन बार दैवीय आपदा का शिकार बन चुके हैं। कभी ओलावृष्टि, कभी मूसलाधार बारिश तो कभी बेतहाशा बाढ़ किसानों के अरमानों को रौंद देती है और ये सिलसिला लगातार जारी है। पूरे साल में दो बार फसल की बुआई करने वाले किसानों की साँसें सरकारी आंकड़ों के बीच अटकी रहती हैं। 2021 में अगस्त माह में हुई तेज बारिश से रबी की फसल पूरी तरह बर्बाद हो गई थी। फिर जनवरी 2022 में हुई ओलावृष्टि ने अपना कहर ढा दिया, जिसमें 90 फीसदी फसल का नुकसान हुआ। इन दैवी आपदाओं के बीच किसान किसी तरह से अपने परिवार के साथ गुजर बसर कर रहे हैं और इस बार मानसून की बेरुखी से बुआई नहीं हो सकी। वहीं सर्वे में 33 से 50 फीसद नुकसान की स्थिति को शून्य दर्शाया गया। यही वजह रही कि आंकड़ों में जिले सूखाग्रस्त घोषित नहीं हो सके। Bureau report, market times TV.